हेलो गाइस, मैं हूं Harsh और आ गया हूं एक और नए वीडियो के साथ। और गाइस आज हमारे पास है Honda Grazia का Repsol edition. ये जो गाड़ी है होंडा की तरफ से आती है। प्राइस अगर बात करता हूँ तो आपको ये वन लाख टेन थाउजेंड के आसपास ऑन रोड मिल जाती है। बाकी जो ये गाड़ी है ना होंडा की तरफ से आने वाली थोड़ी सी कॉस्टली गाड़ी है और ये रोड पे ना आपको बहुत ज़्यादा कम ही एडिशन देखने को मिलता है। Grazia अपनी नॉर्मल वाली मिल जाती है, लेकिन जो Repsol edition है ये काफ़ी ज़्यादा कम मिलता है। और ये गाड़ी जो है अलग से देखने में भी बहुत ज़्यादा सही लगती है। इसमें गाड़ी में काफ़ी अच्छे कलर ऑप्शन वगैरह यूज़ किया गया। ऑरेंज हो गया, थोड़ा पिंकिश रेड हो गया, वाइट हो गया, black colour, matte black colour, हर कलर मतलब जो होते हैं ना स्पोर्टी टाइप की जो फील देते हैं आपको, या फिर जो अलग से जो कस्टम डिज़ाइन वाले कलर्स होते हैं, जैसे अपना नियॉन ग्रीन वगैरह हो गया, वो तो काफ़ी अलग कलर है, उस टाइप के कलर का यूज़ किया गया है। इसमें आपको पूरे आपको ऑरेंज कलर के एलॉय वगैरह देखने को मिल जाते हैं। रियर से आप देख सकते हो साइड में होंडा वगैरह, इसमें पूरा ये आपको रेड कलर का देखने को मिल जाता है। और Repsol की जो बैजिंग है ना भाई, बहुत जगह की गई SCOOTER पे। Repsol वगैरह लिखा हुआ है, होंडा कम जगह लिखा है, Repsol ज़्यादा इस पर जगह लिखा हुआ है। बाकी अपन गाड़ी के फ्रंट से बात कर लेते हैं। फ्रंट से आपको गाड़ी कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है। इसमें आपको कट पार्ट्स में वाइजर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको शाइनी ब्लैक कलर का वाइजर देखने को मिल जाता है। जो साइड जो पैनल्स वगैरह हैं ये आपको कुछ ऑरेंज कलर के देखने को मिल जाते हैं जो फ्रंट में है। बाकी आप इसमें देख सकते हो आपको I R V M वगैरह कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। फ्रंट जो फाइबर पार्ट है इसमें होंडा लिखा हुआ ऊपर आपको मैट ब्लैक फिनिश के साथ आ जाता है। जो साइड पैनल्स वगैरह है इसमें Repsol वगैरह लिखा हुआ मिल जाता है। वाइट कलर से पूरा पैनल है और इसमें जो ऊपर से स्टिकरिंग की गई है वो जो है ऑरेंज कलर की, रेड कलर की की गई है। बाकी टर्न इंडिकेटर पूरा आपको हेलोजन में देखने को मिल जाता है। हेडलाइट सेटअप इसमें पूरा ही आपको एलईडी देखने को मिल जाता है। हेडलाइट ऐसे थोड़ा सा छुपा छुपा है, लेकिन इसमें आपको विजिबिलिटी वाइज कोई भी इशू नहीं होता है। Repsol वगैरह फ्रंट में कुछ आपको ऐसा देखने को मिल जाता है। फ्रंट में जो आपको है इसमें नब्बे नब्बे बारह का टायर देखने को मिल जाता है। बारह इंच के इसमें आपको एलॉय वगैरह लगे हुए मिल जाते हैं। बाकी अगर आप देखोगे साइड से जो गाड़ी है इसके जो पैनल्स वगैरह है ना, ये काफ़ी से बड़े बड़े से लगते हैं। जो Repsol लिखा हुआ है काफ़ी ज़्यादा से वाइड में लिखा हुआ है ना, तो गाड़ी ऐसे आपको विड्थ वगैरह काफ़ी ज़्यादा सही देखने मिल जाती है। बाकी इसमें जो फाइबर पार्ट वगैरह लगे हुए इसमें काफ़ी ज़्यादा इसमें टेक्सचर वगैरह भी प्रोवाइड कर दिया है कंपनी ने। होंडा पूरा आपको थ्री डी में लिखा हुआ मिल जाता है। और जो इसकी स्किड प्लेट है ये भी डुअल टोन में मिल जाती है, जैसे आप देख सकते हो वाइट हो गया और ब्लैक कलर की डिजाइनिंग के साथ आ जाती है। बाकी अपन आ जाते हैं इसके मीटर कंसोल पे। तो सबसे पहले मैं आपको हेडलाइट वगैरह दिखा देता हूँ। जैसे ही मैंने की चालू करी वैसे ही आपको डीआरएल वगैरह चालू मिल जाते हैं। डीआरएल जो है ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक से देखने को मिल जाते हैं। वहीं पे अपनी जो हेडलाइट वगैरह भी ये चालू हो चुकी है। अभी जो है मैं सबसे ज़्यादा आपको अलग टाइप की चीज़ दिखाता हूँ, इसकी टेल लाइट। टेल लाइट आप देखोगे तो इसमें दो सेक्शन में डिवाइड है, बाकी पूरा ही हेलोजन सेटअप के साथ आ जाती है टेल लाइट और टर्न इंडिकेटर रियर वाले भी। और अपना अपन आ जाते हैं सीधा मीटर कंसोल पे। तो मीटर जो है इसका आरपीएम वगैरह भी आपको शो कर देगा, जो कि मैं अभी दिखा देता हूँ। स्पीड वगैरह पूरा आपको डिजिटली ये सब चीज़ें शो कर देता है। बाकी यहाँ पे आपको बटन वगैरह देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप चीज़ों को और टॉगल कर सकते हो। इसमें जो है आपको स्पीड डिजिटली शो कर देता है। बाकी इसमें आपको रेंज हो गया, ट्रिप हो गया, टाइम हो गया और एवरेज वगैरह हो गया, रियल टाइम पूरा वो सब चीज़ शो कर देता है। उसमें लो फ्यूल इंडिकेटर वगैरह भी आपको हर चीज़ शो कर देता है इसका मीटर कंसोल। बाकी इसमें दो मीटर कंसोल लगे हुए हैं, बाकी इसमें आपको टर्न इंडिकेटर वगैरह कुछ आपको ऐसे देखने को मिल जाता है, पास लाइट वगैरह भी चला के दिखा देता हूँ। तो वो सब चीज़ें आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है। जो मीटर कंसोल है ये काफ़ी ज़्यादा इसका इंटरेस्टिंग पार्ट एक हो सकता है। बाकी जो वाइजर है आपको थोड़ा सा ऐसे उठा हुआ उठा वगैरह देखने को मिल जाता है, जिससे कि आपको थोड़ी सी ऐसे स्पोर्टी वाली फील भी आ जाती है। और इसमें आपको पास लाइट वगैरह देखने को मिल जाती है, टर्न इंडिकेटर हो गया और हॉर्न वगैरह स्विच वगैरह ऐसा देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और जो इसका फाइबर है जितनी जल्दी फेड नहीं होता है, बाकी इसमें आपको थोड़ा सा ऐसे पॉलिशिंग वगैरह करवाते रहना तो कोई इशू नहीं होता है। बाकी इसमें आपको ऑटो स्टार्ट वगैरह का ऑप्शन भी मिल जाता है। बाकी जो है इसमें फ्रंट में आपको डैशबोर्ड वगैरह कुछ आपको ऐसा देखने को मिल जाता है, वो भी डुअल टोन में। सीट वगैरह आप कुछ यहीं से ओपन कर सकते हो, फ्यूल वगैरह भी आप यहीं से भरवा सकते हो ओपन करके। ये मल्टी फंक्शन की पूरी की है, ऊपर से यहाँ पे सीट वगैरह का ऑप्शन आ जाता है आपको, सीट वगैरह आप देख सकते हो। यहाँ पे जो है फ्यूल लिड वगैरह ओपन हो चुकी है, तो फ्यूल जो है काफ़ी ऐसे अंदर सा है एकदम भरवाने वगैरह का, वो सब चीज़ें हैं। बाकी आपको सीट वगैरह ओपन करनी हो तो यहीं से आप ओपन कर सकते हो, सब भी आपको दिखा देता हूँ। सीट जो है अपनी ओपन हो चुकी है और सीट जो है काफ़ी ज़्यादा आपको वाइट सी देखने को मिल जाती है। ना ज़्यादा इसकी लेंथ लंबी है ना ज़्यादा इसे वाइट सी है, ठीक एकदम परफेक्ट साइज़ में आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन जो इसमें अंडर सीट स्टोरेज है थोड़ी सी और बेटर हो सकता था मेरे हिसाब से। बाकी इस गाड़ी में आपको यूएसबी चार्जर वगैरह देखने को मिल जाता है, जो कि अभी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। सीट वगैरह इसकी कुशनिंग भी काफ़ी ज़्यादा आपको सही देखने को मिल जाती है। कुशनिंग वाइज जो है इस गाड़ी में कंफर्ट वाइज कोई भी इशू नहीं हो, चाहे वो फ्रंट से हो, फ्रंट सस्पेंशन से हो, चाहे वो रियर सस्पेंशन हो, सस्पेंशन से हो, चाहे वो सीट से हो। अभी जो है मैं आपको इसका डैशबोर्ड वगैरह दिखा देता हूँ, वो भी डुअल टोन में है। यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा ब्लैक हो गया और यहाँ पे व्हाइट कलर से आपको चीज़ें देखने को मिल जाती है। यहाँ पे जो है आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि ऐसे थोड़ा सा ऐसे अंदर घुसा हुआ मिल जाता है, जिसकी वजह से जब बारिश वगैरह होती है या फिर बच्चे वगैरह रहते हैं, आप गाड़ी में सामने रहते हैं, तो वो चीज़ें ना ख़राब नहीं करते, बारिश में पानी वानी नहीं जाता है। फ़ोन वगैरह भी आप रख सकते हो, तो इसमें आपको कोई इशू नहीं होने वाला है। बाकी जो है आपको फ्रंट में लेग एरिया वगैरह कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। इसमें सिलेंडर वगैरह तो नहीं आएगा फिलहाल, जो नॉर्मल सी चीज़ें, सिलेंडर तो नहीं आएगा, लेकिन जो इसमें आपको फुटपैड एरिया ये काफ़ी ज़्यादा आपको बेटर और काफ़ी ज़्यादा बड़ा सा देखने को मिल जाता है। साइड में आप देख सकते हो आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है, पूरा ऐसे वाइट कलर का है, उसके ऊपर स्टिकरिंग लगा दी गई है, रेप्सोल हो गया, Grazia लिखा हुआ है, और इसमें आपको पूरा ब्लैक कलर की स्टिकरिंग देखने को मिल जाती है, रेड स्टिकरिंग है, ऑरेंज स्टिकरिंग आपको देखने को मिल जाती है, जो कि है अलग से देखने को मिल जाती है। पहले जो Grazia है ना पूरी वाइट कलर में भी आई है कुछ टाइम तक, उसके बाद से जो है वाइट कलर और येलो कलर अभी गाड़ी में नहीं आ पा रहा है, पता नहीं क्यों, मे भी हो सकता है कुछ टाइम बाद आने लगे। रियर की अगर बात करता हूँ, आपको नब्बे सौ दस का टायर देखने को मिल जाता है। रियर में जो है आपको दस इंच का एलॉय देखने को मिल जाता है, फ्रंट में वहीं पे बारह इंच का एलॉय देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से जो है गड्ढे में गाड़ी आती है तो आपको ज़्यादा जर्क फील नहीं होता है, हैंडलिंग थोड़ी सी ज़्यादा बेटर हो जाती है। पहले जो है फ्रंट में आपको दस इंच का एलॉय देखने को मिलता था, लेकिन अभी फ़िलहाल इसमें बारह इंच का एलॉय देखने को मिल जाता है। रियर से आपको गाड़ी दिखा देता हूँ तो आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है। इसका जो टेल लाइट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट है, टर्न इंडिकेटर वगैरह तो आप देख सकते हो पूरे हेलोजन सेटअप के साथ आते हैं। मडगार्ड वगैरह आप देख सकते हो आपको कुछ ऐसे देखने को मिल जाते हैं। और इसमें जो ग्रैबरेल वगैरह है ना ये काफ़ी ज़्यादा आपको सही देखने को मिल जाते हैं। अभी अगर इंजन वगैरह की बात करता हूँ तो वो सब चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ। इंजन जो है इसका आपको 123.97 सीसी का देखने को मिल जाता है, जो कि 125 सीसी के बैजिंग के साथ आता है। इसमें आपको 8.2 पीएस की पावर मिल जाएगी और 10.3 न्यूटन मीटर का आपको टॉर्क देखने को मिल जाता है। बाकी आप देख सकते हो इसमें भी रियर में मोनोशॉक लगा हुआ है, एसपी टेक्नोलॉजी के साथ ये गाड़ी आती है। तो जो इंजन की स्मूथनेस है, रिफाइनमेंट है, वो थोड़ा सा और भी ज़्यादा बेटर हो गई है। तो अगर मैं ओवरऑल इस गाड़ी की बात करता हूँ तो जो ये गाड़ी है ना, अगर आपको थोड़ा अलग टाइप की देखने में गाड़ी चाहिए है जो कि आपको नॉर्मली रोड्स पे ना मिले, तो इस गाड़ी पे आप जा सकते हो। ये थोड़ा सा आपको स्पोर्ट लाइन टाइप का SCOOTER देखने को मिल जाता है जो कि होंडा की तरफ से आता है। कलर ऑप्शन इस गाड़ी में आपको बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं, लेकिन Repsoledition केवल एक ही आता है। इसमें येलो और वाइट कलर भी आता है जो कि अभी फ़िलहाल नहीं आ पा रहा है, काफ़ी टाइम हो गया है, हो सकता है कुछ टाइम बाद आने लगे। फीचर इस गाड़ी में काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छे देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको एवरेज बता देगा, टाइम वगैरह बता देता, तो बिल्कुल आप रियल टाइम चीज़ें देख सकते हो। ऊपर से इसमें आपको फ़ोन चार्ज की भी आपको सुविधा देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी सही चीज़ है। माइलेज जो है इस गाड़ी का आपको नियरली फोर्टी के आसपास देखने को मिल जाता है। कंफर्ट इस गाड़ी में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलता है। एक चीज़ है, लोग बोलते हैं कि भाई गाड़ी जो है ये अपनी एक्सेस हो गई, एवनिस हो गई, एक्टिवा हो गई, ये भाई फिफ्टी दे देती, फिफ्टी फाइव दे देती है, लेकिन अगर आप रियल टाइम चेक करोगे ना बिल्कुल नहीं दे सकते। फोर्टी के अबव देना भाई बहुत ज़्यादा मुश्किल काम होता है। फोर्टी फाइव के अबव तो भाई किसी हाल में नहीं दे सकती, ये चीज़ तो भाई मैं लिख के दे सकता हूँ आपको। इंजन इस गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है, हेडलाइट थ्रू इस गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बिल्ड क्वालिटी जो है ना इसके फाइबर पार्ट की, वो मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आई, और जो इस गाड़ी की फिट एंड फिनिश है ना, ये काफ़ी अच्छी है। गाड़ी बहुत ज़्यादा स्टेबल चलती है रोड पे। फीचर इस गाड़ी में काफ़ी अच्छे है, वाइब्रेशन वगैरह इसमें बहुत कम फील होती है, फील ही नहीं होती इस गाड़ी में वाइब्रेशन। फुट पैड एरिया बिल्कुल शांत है, बिल्कुल मतलब फील ही नहीं होगा आपको, आप थ्रॉटल दे रहे हो। यही सब चीज़ें थी। तो अगर आप इस गाड़ी को लेने का प्लान करो तो यार पहले जा करके देखो, चला करके देखो, फिर डिसाइड करो, आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.